Hello everyone, welcome to the channel eoffice vlog. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Finance Department Haryana की उन इंस्ट्रक्शंस के बारे में जो जनवरी महीने में इशू की गई हैं। इस साल की सबसे पहली इंस्ट्रक्शन जो Finance Department Haryana ने इशू की है वो सिक्स्थ पे कमीशन के डीए से रिलेटेड है। जो पेंशनर अभी तक सिक्स्थ पे कमीशन के हिसाब से पेंशन ले रहे हैं उनके लिए जो डीए बढ़ाया है उसके बारे में ये इंस्ट्रक्शंस हैं। इससे जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो एम्प्लॉयज़ के लिए है। जो एम्प्लॉयज़ अभी भी सिक्स्थ पे कमीशन के हिसाब से सैलरी ले रहे हैं उनका भी डीए बढ़ाया गया है गवर्नमेंट के द्वारा। तो पहली दो इंस्ट्रक्शन थी जो वो डीए से रिलेटेड हैं। इसके बाद जो जनवरी महीने की नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो रिटायरमेंट पर इंक्रीमेंट से रिलेटेड है। जब भी किसी एम्प्लॉय की रिटायरमेंट होती है, 30 जून को मान लिया किसी की रिटायरमेंट हुई है, उसको जो इंक्रीमेंट है वो 1 जुलाई को मिलना था। तो ऐसे कई एम्प्लॉयज़ इंक्रीमेंट के लिए कोर्ट केस कर देते हैं कि उनका 12 महीने पूरे हो चुके थे, इसलिए उनको रिटायरमेंट पर एक इंक्रीमेंट देकर उनकी पेंशन फिक्स की जाए। तो अभी पिछले महीने एक कोर्ट केस की जजमेंट आई थी, वो काफ़ी सर्कुलेट हुआ था ग्रुप्स में कि अब रिटायरमेंट पर एक इंक्रीमेंट एक्स्ट्रा मिलेगी अगर उसकी इंक्रीमेंट ड्यू है, उसको 12 महीने पूरे हो चुके हैं तो। लेकिन ये जो इंस्ट्रक्शन है इसमें एडवोकेट जनरल हरियाणा की राय ली गई है इस पर, और उन्होंने बताया है कि ये जो कोर्ट केस है इस पर एलपीए दायर की जानी है, ये फिट केस है एलपीए दायर करने के लिए। 19 पेज की ये इंस्ट्रक्शंस हैं, इनको आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। मोटी मोटी चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। स्टार्टिंग में इन्होंने काफ़ी कोर्ट केसेस का हवाला दिया है। मद्रास हाई कोर्ट की जजमेंट है, केरला हाई कोर्ट की जजमेंट है, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की भी जजमेंट्स हैं कुछ, तो काफ़ी जजमेंट्स का हवाला दिया गया है इन इंस्ट्रक्शन में। और अलग अलग कोर्ट्स ने जो भी अपने व्यूज़ दिए हैं जजमेंट में, जो भी जजमेंट्स दी हैं, उनके जो रिलेटेड पैराज हैं उनको भी लिया है इसमें कि किस कोर्ट ने क्या जजमेंट दी है। सभी जजमेंट्स और सभी कोर्ट केसेस की रेफरेंस देने के बाद लास्ट में Finance Department ने एडवोकेट जनरल हरियाणा की ओपिनियन को अटैच किया है और उन्होंने बताया है कि ये जो सभी केसेस हैं उनमें एलपीए दायर की जाए। अगर किसी भी डिपार्टमेंट में ऐसा कोई केस डिसाइड हुआ है और डिपार्टमेंट के अगेंस्ट कोई फैसला आया है तो उसमें एलपीए दायर की जाए ऑनरेबल हाई कोर्ट में। और अगर किसी डिपार्टमेंट के द्वारा टाइम पर एलपीए फाइल नहीं की जाती और कोई कंटेम्प्ट पिटीशन डाली जाती है किसी एम्प्लॉय के द्वारा तो उसके लिए डिपार्टमेंट रिस्पॉन्सिबल होगा। इसलिए अगर आपके डिपार्टमेंट में कोई ऐसा कोर्ट केस है तो अपनी एलपीए दायर कर दें हाई कोर्ट में डिवीजन बेंच के सामने। ये साथ में एडवोकेट जनरल की जो ओपिनियन है वो अटैच की है। इसमें एडवोकेट जनरल ने भी काफ़ी पॉइंट्स उठाए हैं। ये पॉइंट्स आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। बेसिक इसमें निष्कर्ष यही है कि it is a fit case for filing LPA in the honourable high court. तो ये एक फिट केस है, ऐसे जितने भी केसेस हैं उनमें एलपीए दायर कर दी जाए ताकि डिपार्टमेंट को कोई लॉस ना हो। उसके बाद डिवीजन बेंच का जो डिसीजन आएगा उसको गवर्नमेंट मानेगी। जैसा कि इसमें गवर्नमेंट ने बताया भी है कि हम अपने स्टेट के हाई कोर्ट के जो ऑर्डर्स हैं उन्हें ही फॉलो करेंगे। तो अगर आपके डिपार्टमेंट में कोई ऐसा कोर्ट केस है तो आप एलपीए फाइल कर दें। उसके बाद डिवीजन बेंच का जो भी डिसीजन होगा उसके अकॉर्डिंग इंस्ट्रक्शन इशू की कर दी जाएंगी Finance Department के द्वारा।
इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो रेट ऑफ इंटरेस्ट से रिलेटेड है लोन्स के ऊपर, जो अलग अलग के तरह के लोन्स हमें पीएनबी से मिलते हैं डिपार्टमेंट के थ्रू, उन पर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो सेम ही रखे हैं गवर्नमेंट ने, कोई चेंज नहीं किया गया है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो अकाउंटेंट्स के लिए कोर्स बनाया है Comptroller and Auditor General of India ने। इन इंस्ट्रक्शंस में कैग ने बताया है कि कई जो रूरल एरियाज़ हैं उसमें जो सीएज हैं या फिर अकाउंटेंट्स हैं उनके द्वारा काम करने से मना कर दिया जाता है क्योंकि वो लोकल एरियाज़ हैं और वहाँ पर फीस भी उनको ज़्यादा पे नहीं की जाती। इसलिए कैग ने अपना खुद का एक कोर्स डिज़ाइन किया है सभी अकाउंटेंट्स के लिए। किसी भी डिपार्टमेंट का कोई अकाउंटेंट इस कोर्स को करना चाहता है तो वो इसके लिए अप्लाई कर सकता है। ये कोर्स 1 दिसंबर 2023 से ओपन हो गया था और आगे ये कोर्सेज होते रहेंगे। ऑनलाइन कोर्सेज हैं ये और इसके लिए लिंक भी दिया है इन्होंने। ये लिंक है, इस वेबसाइट पर जाकर आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं अगर किसी भी डिपार्टमेंट का कोई अकाउंटेंट ये कोर्स करना चाहता है तो। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो रीअप्रोप्रिएशन ऑफ फंड से रिलेटेड है। ये इंस्ट्रक्शंस भी हर साल इशू की जाती हैं जनवरी या फरवरी के महीने में, और इसमें गवर्नमेंट के द्वारा बताया जाता है कि मार्च के महीने में कौन कौन से बिल पास होंगे और कौन कौन से बिल पास नहीं होंगे। तो उसी तरह की ये इंस्ट्रक्शंस हैं। ये इंस्ट्रक्शन आप तक पहुंच भी गई होंगी। ट्रेजरी के द्वारा कुछ एक बिल्स होते हैं जो लास्ट मंथ में पास नहीं किए जाते, अगर पास करने ज़रूरी भी होते हैं तो Finance Department की परमिशन के बाद ही उनको पास किया जाता है। तो ये इंस्ट्रक्शन आप देख सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो पे डे से रिलेटेड है। इस कैलेंडर ईयर में कुछ एक महीने ऐसे हैं जिनके फर्स्ट डेट को कोई हॉलीडे है तो उनके लिए पे डे चेंज किए हैं गवर्नमेंट ने। 2024 साल में जो भी पे डेज हॉलीडेज पर पड़ रहे थे उनसे पहले वाला दिन पे डे बना दिया गया है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो ओनोरेरियम से रिलेटेड है। आप सभी को पता भी होगा कि कई बार एसीएस या फिर डायरेक्टर्स अगर डिपार्टमेंट में कोई अच्छा काम करता है तो उन एम्प्लॉयज़ को ओनोरेरियम दिया जाता है। ओनोरेरियम दस हज़ार रुपये एक साल में या फिर एक महीने की सैलरी, इनमें से कुछ भी दिया जा सकता है, जो रिकमेंडेशन होती है एसीएस की या फिर डायरेक्टर्स की। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने ये इंस्ट्रक्शन इशू की है कि अगर ओनोरेरियम से रिलेटेड कोई भी केस है तो उनको सिर्फ जून के महीने में ही Finance Department को भेजा जाए। जून के महीने के बाद अगर कोई ऐसा केस रिसीव होता है तो उस पर विचार नहीं किया जाएगा। ओनोरेरियम से रिलेटेड जो रूल्स हैं वो आप Haryana civil services allowance rules में पढ़ सकते हैं। और ओनोरेरियम किसी भी ग्रुप ए ऑफिसर को नहीं दिया जाता, ग्रुप ए से नीचे जो भी ऑफिसर्स होते हैं उनके लिए ही ओनोरेरियम दिया जा सकता है। और एसीएस ऑफिसर्स किसी भी एम्प्लॉय के लिए ओनोरेरियम ग्रांट करने के अगर कोई प्रपोजल भेजते हैं Finance Department को तो उनको ऑनरेबल सीएम से पहले परमिशन लेनी पड़ेगी, उसके बाद अप्रूव होने के बाद वो केस Finance Department को भेजा जाना है। और ये केसेस 1 से 30 जून तक ही भेजे जाने हैं। तो ये इंस्ट्रक्शंस ऑनोरेरियम से रिलेटेड हैं। तो ये कुछ इंस्ट्रक्शंस थे जो Finance Department Haryana ने जनवरी 2024 महीने में इशू की हैं। इसके अलावा आपको किसी और ज़रूरी इंस्ट्रक्शन का पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।